उत्तराखंड में शनिवार को एक बार फिर कोरोना के नए एवं उपचाराधीन सक्रिय संक्रमितों की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसके साथ राज्य में स्वस्थता दर में भी शून्य दशमलव शून्य दो प्रतिशत की कमी व सक्रियता दर में शून्य दशमलव शून्य दो प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। राज्य के ताज़ा हेल्थ बुलेटिन के अनुसार बीते 24 घंटों में 17 नए मामले आए, जबकि 8 ही स्वस्थ हुए। इसके साथ सक्रिय संक्रमितों की संख्या एक बार फिर बढ़कर एक सौ तिहत्तर हो गई, जबकि आज केवल तेरह हज़ार पाँच सौ छियानवे लोगों की ही जांच कराई गई। सक्रियता दर शून्य दशमलव एक दो फीसद और स्वस्थता दर छियानवे दशमलव शून्य दो फीसद हो गई। खास बात यह भी है कि नए संक्रमितों में आईआईटी रुड़की में युगांडा से लौटा एक छात्र भी शामिल है। इसके अलावा गोपेश्वर में भी एक छात्र संक्रमित पाया गया है, जबकि नैनीताल जनपद के राजकीय इंटर कॉलेज भतरौज खान का एक विद्यार्थी भी आज कोरोना संक्रमित पाया गया है। इससे पहले शुक्रवार को भी नैनीताल जनपद के राजकीय इंटर कॉलेज रातीघाट के चार छात्र कोरोना संक्रमित पाए गए थे। इससे शिक्षा एवं स्वास्थ्य विभाग के साथ ही आम जनता में भी दोबारा से कोरोना के मामले बढ़ने और तीसरी लहर के लौटने की आशंका फिर से पैदा हो गई है। Navin Samachar पर यह तथा अन्य समाचार आपको कैसे लग रहे हैं, हमारे प्रयास कैसा लग रहा है, जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा और हमें सब्सक्राइब एवं लाइक भी जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।